गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम रिवाइज करेंगे पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द बेटा होते क्या हैं? ऐसे शब्द जिनका अर्थ समान होता है, यानी कि एक जैसा होता है, ठीक है? उनका अर्थ बिल्कुल सेम होता है, ठीक है? ऐसे शब्दों को हम क्या कहते हैं? पर्यायवाची शब्द। बेटा इन छोटे से एग्जाम्पल से इसको क्लियर करेंगे। जैसे आपके घर में मम्मा है, क्लियर? आप मम्मा को माँ भी बोलते हो, मम्मा भी बोलते हो, मम्मी भी बोलते हो, माता भी बोलते हो, ठीक है? सबका मीनिंग क्या, आप किसको बुला रहे हो? अपनी मम्मा को बुला रहे हो। तो ये सारे शब्द, इनका मीनिंग क्या है? सेम है, एक जैसा अर्थ है। तो ऐसे शब्द क्या कहलाते हैं बेटा? पर्यायवाची शब्द। जैसे इधर देखो वायु, वायु के पर्यायवाची शब्द क्या होगा बेटा? हवा, पवन। हवा का मीनिंग भी वायु है, वायु का मीनिंग भी हवा है। मतलब ये इन सब का अर्थ क्या है? समान। देखो पानी, पानी को जल भी कहते हैं और नीर भी कहते हैं। तो ये पानी के पर्यायवाची शब्द क्या हुए? जल और नीर। आँख, नेत्र और नयन। क्लियर बेटा? आकाश, आकाश के पर्यायवाची शब्द देखो बेटा गगन और आसमान। कपड़ा, कपड़ा के पर्यायवाची शब्द क्या होंगे? वस्त्र, पट। कपड़े को वस्त्र भी कहते हैं और पट भी कहते हैं। क्लियर बेटा? अब मुझे बताओ अग्नि, अग्नि का पर्यायवाची शब्द क्या होगा बेटा? आग। अगर हम अग्नि बोलें तभी भी हम आग की बात कर रहे हैं, अगर हम आग बोलें तब भी हम उसी की बात कर रहे हैं। ठीक है बेटा? अच्छा चलो ये बताओ नीर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? जल, पानी। ये आपस में पर्यायवाची शब्द है ना बेटा? ठीक है। आसमान, आसमान का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? आकाश, गगन। क्लियर बेटा? अच्छा बताओ पट किसका पर्यायवाची शब्द है? कपड़ा, वस्त्र। ठीक है बेटा, thank you बेटा।